दोस्तो नमस्कार एक फिर से आपको स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम लोग फिर से यूपी स्पेसल जो के कैप्सुल वाली बुक हम लोग चला रहे हैं किसी को अगर ये पूछना है कि दोस्तो हम subscribe किसे बढ़ते हैं वहाली पत्ली सी किसी भी बुक स्टोर पे मिल जाएगी तो आप लोग यहां से ले सकते हैं यूपी स्पेसल खतम कर सकते हैं केवल केवल दस दिन में फुलाल तो आज हम लोग बहुत इंपोर्टन टॉपिक पढ़ने माले हैं आज दोस्तों जो भी पॉइंट मैं पढ़ाऊंगा बहुत छोट आए का तो चलिए सुरू करते हैं ठीके सबसे पहले दोस्तों यहां पर आप देख सकते कि अअपको कहां सकते हैं मेरे अधीन देर्स क्याप्सन में च Hey कर सकते हैं वहां पे गुरूप है अपना WhatsApp गुरूप उसको जोइन कर लीजेगा और वहां पर आपको ये पीडिया बगारा सारी सारी प्रोवाइड हो जाएगी तो चलिए फिलाल तो हम लोग बात करते हैं आज देखिए उत्तर प्रिते से में बन रिपोर्ट 2021 थी इसके है यही पूछा जाता है कि बताईए यूपी के कुल शेत्रपर का कितने पर्सेंट पे बन हैं लगभाग 6.15 पे चलिए यह हो गया अब हम लोग बात करते हैं नीचे देखिए बहुत इंपोर्टन इंपोर्टन चीज़ है बस यह कुछ नहीं पढ़ना आपको यह फाल दूख चीज़ है इतना पढ़ना है कि जो एकिर में उसके बातं है आप ऐसे आपको जेखते है यह तो बहुत देखते हैं यूज़ाग कि अंब चलिए अब अब दो दिखते हैं सबसे ज़्यादा कम बन कहां है तो तो देखिए नंबर पर वैसे मैं पृम्न सबसे जबसे कम है लिखें वह सबसे कम है उसका मव में है उसके वाद यह है मैं पृम वागर देखते हैं दोस्तों अब यह तो शेत्र पले का क्रोडिंग अब परसेंटेज परक्री childish कि परले both तो इसकी according अगर हम लोग देखते हैं तो इसमें कौन सोन बत्र है नमबर बन पे है उसका चंदॉली आता है उसका चित्र कूट आता है लेकिन अभी जब हमने छेत्पल का according देखे थे तो सबसे ज़्यादा बन कहां थे सोन बत्र में उसका खीरी में उसका मिर्यापर में यहां पर अंतर हो जाता है ठीक है दोस्तों आप लोगों को यह चीज़ याद रखनी है अगला देखे दोस्तों मैनपुरी में यह चीज़ हो गई आच्छा चंदॉली और यह अब देखे सबसे कम बन भदोई में है उसके ब कल डुए याद रखेंगे उससे ही काम चल जाएगा वैसे तीन आतर उसका डीयोज कर देख दो बोट थोड़ा देख लेते हैं उस्ड कटवंदिये आद्र पढ़ पाती बन उस्ड कटवंदिये कटीली जाड़ियां बस आपको ये तीन नाम याद रखना है इनका बस के वन लोकेशन याद रखना है कहां कई कौन-कौन से बन पहाए जाते हैं तो देखे एक पर मैप मैं त सबस्ट पढ़ देखे दखी कोई बीजरूर्द नहीं है के बलत है तॉच्छ पर्देश में बन सबस्टा हाँ नोटमें आगालं सब्सक्राइब दोस्तों यूपी बनमगुसब सम्ताम है एक जुलाई से लेकर धीक्टी दोस्तों यह सारे सारे पॉइंट बहुत इंपोर्टेंट है च्छोटी से वीडियो इस्वीडियों लेकर अपने हमें यह तलिया जादा इंपोर्टेंट है बहुत का मुलाधार सूख्त बाख मतल Şका होते हैं गार्ष का अर्थ जल है जल का अर्थ रोटी है रोटी ही जीवन है मतलब क्या मिलता है वक्षे बारिस बारिस होती है सब है ना मतलब जैसे कि गो करेंगे उसका बारिस बगएर हो कि और जली किया है रोटी और रोटी ही जीवन है यह इसका जो है आदर्स बाकिया बन महुत सब का देखिए अब यह सारक सारे पॉइंट इपॉइंट बहुत इंपॉइंट एक मैं तो यह कह जादा है जो दूसरी वह जाद है आगे जो बन नेगम अधिनियम आया यूपी में बन निगम अधिनियम वह आया 1974 में कब आया 1974 में अगला देखे बन निगम की स्थापना का वही वही उन्नेशन चाहतर में यही वाली डेट यही वाली है इसकी पूरी 25 नॉब्र 1924 बुगा था अगला देखे ब्रच्छागन में देश महुता परदेश का अस्थान कौन सा है पांच मा अच्छा आप लोग कमेंड में बताएंगे यूपी का चेतर पर कोड़िंग कौन से नमर पाता है पहले पे दूसरे पे तीसरे पे चौथे पे पांच में बावन आगे देखते हैं दोस्तों कागच का प्रमुक केंद्र क्या कागच का प्रमुक केंद्र सहारनपूर देखिए और सहारनपूर से एक मेने चीज़ बताई देखिया याद आना चीज़ है को संत्रा क्या संत्रा देखिए मैंने लिग भी रखाया है हाई लैटर से ही गाउं जो है चुना गया है कि पहला ग्राम बन घोसित किया कि कौन जिसका नाम में बेल हत्ती ग्राम ठीक आगे दिखते हैं उत्ता प्रदेश में यह इंपोर्टेंट पॉइंट है उत्ता प्रदेश में इको टूरिज्म पॉलिसी दोहजार चौबेस नोडल आइजेंसी बन निगम है जो अंतराश्टी इस्तर पर बिसमेक राज की संस्ता की रूप में सबसे अधिक बन चित्र को प्रमाडित करने वाली बाला संग्ठन बन गया है यह इंपोर्टेंट पॉइंट था ठीक दोहजार चौदा तो उत्ता प्रदेश में इको टूरिज्म पॉलिसी कवा दोजार चौदे में यह आपको याद रहा है मतलब पीली वित नाम का ट्राइगर रिजर्व उसको ट्राइगर रिजर्व गोसित किया गया दोजार चौदे मैं आगे देखते हैं यह कुछ इंपोर्टेंट योजना है वो भी देख लेते हैं ठीक आती है सीधी चीधी पू लगांजाना तो 2005 में आया अगला देखें ऑपरेशन योजना यह बहुत बहुत ज्याद है ऑपरेशन गज्याद एंपोर्टन नहीं है ऐग ज्याद गरी ब्रचा देखते हैं दोस्तों ब्रच बंदू पृस्कार योजना 278 माई ब्रच बंदू पुरुषकार योजना मतलब जो भी ब्रच का जो भी दोस्त है अगर सई से देख़रे कर रहा है तो उसको जह है अभी पुरुषकार मिलता है आप लोगों को यह सुना भी नहीं होगा पुरुषकार मिलता है चित्र में ठीक है और दूद वगरा भी प आया दोस्तों 20078 में कव 20078 में और यह बहुत इंपर्टन अगर मैं इस ठाल लगा तो इस पर तो गलत नहीं होगा कि ग्रीन यूपी यह दोस्तों कव आया हमारा देखी यह तो आपको घर पता यह ग्रीन यूपी अब देखी यह टाइम किसका आ चुका है मोदी जी का मोदी आते ही चालू कर दिये दिखें उन्होंने सवच भारत में सवच भारत में सवच भारत में जब चालू किया तो यूपी में भी जूस आ गया और वस टाम जो है वह यह सात रूम्मा 2015 को ग्रीन यूपी क्लीन यूपी जो है योजना चलने लगी ती तो अच्छा यह इस जो ऊत्रियृत सब्सक्राइब के चाहिए मिकांस नोब्हें फासे जाएगे तो देखें सब्सक्राइब भी जुचे नीचे पंटी सते ठील में तो ग्रीन कि को प्सक्राइब 223-2202 में बहुत आए तो यह से lifted the ऐविए देज में प्रथम देज की बात चलिए ये देज में प्रथम बन जी परे रच्छड संग्ठन की स्थाफना 1956 में हुई इस संग्ठन का उद्देश से जै विवता जीवाम प्राकर्तिक बात्सों को सरचित करना था अब देखिए आगे पढ़ते ये वाली लियान बहुत इंप है कि वर्तमान में ग्यार बन जी बिहार 14 पच्छी बिहार तथा एक राष्टी उद्धान यानि कि जिसका नाम है दुद्वा आप देखिए मैं आभी एक बात बताई थी दुद्वा है दुद्वा दोस्तों कहां पड़ता है लखिमपुर खीरी में तो दुद्वा देखो दुद्वा देखो चौदे में मदब टाइगर रिजर्व गोषित किया गया है और अमनगार जो की पिजनोर में पड़ता है इसको दुद्वा देखिए पलाल तो ठीक तो दुद्वा तीन टाइगर रिजर्व हैं कौन-कौन से दुद्वा पीलीवीत और अमनगार याद आगे चलते हैं दोस्तों अचली देश का सबसे पुराना पच्छी बिहार नवाव गंज पच्छी बिहार है सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि नवाव गंज पच्छी बिहार कहां पढ़ता है दोस्तों तो नवाव गंज पच्छी बिहार पढ़ता है हमारा उन् परता है करनोज में सबसे छोटा जो है कहां पढ़ती है अलीगण में यह तीन हो आपको याद रखना है क्या नवाब गन जिसको हम लोग सहीद चंसिकर आजाद नाम से जानते हैं वो और नाव जिलाओं पढ़ता है ठीक है और इसके साथ कि हम लोग डूसरा क्या हुए उत्त का सबसे पुराना बन जीव-पिहार चंदौली में इस्थित है चंदपरवार क्या चंदपरवार जो क्यों निस अताता में है लिए क्या बना ने सो saya चंद्रवार बनाया गया लेकिशक je सबसे बढ़ा बन जीव-पिहार सबसे बड़ावन जीव पिए थिर सबसे बड़ा बन जी बिहार कौन सा है हस्तिनापूर और सबसे छोटा बन जी बिहार कौन सा है महाबीर स्वामी बन जी बिहार कहां पड़ता है ललित को देखे दोस्तों अभी घवराईए गमन ये सारी सारी में ट्रिक से याद करा दूँगा आगे वीडियो में बस यही है वाली वीडियो में आगे आने वीडियो में अब इस्टेटिक जी के ही लर्न करनी है बस थोड़ यूरेंइंड पूरे यूपी में पाया जाता है तो कहां लत पूर में अगर्पूर की मिंटे प्ल्स कि मिट्टाइए यह हैं लाल वी मिंट्टी ऑसकी सानद काली प्ल Two ऐ Jinping जला इस अगर यह तो यह हैं और योपी के ले जिसका नाम क्या है जहांसी इतनी बात है आपको लालतपुर से याद रखने हैं ठीक है यह कवल अकेला जहांसी से टच होता है और लिए केवल भस और एदर जिले से टच नहीं होता है अकेला चलिए यह वी ऐसा पूछा जाता है सबसे मैसा यूपी का ऐसा कौन से जिला है जो सबसे कम जिलों से अपना सीमा बनाता है वो है ललित पूर जो किस से टच होता है कि जहां सी भाई आसे चलिए आगे देखते हैं चलिए और देखिए कोशिन गया है प्रदेश का एक मत राष्टी उद्धान राष्टी उद्धान को अलब नेशनल पार्क दुदबा है और दुदबा जो है दोस्तों कहाँ पड़ता है लखिमपूर खीरी में ठीक आगे देखिए दोस्तों लखिमपूर खीरी में असे थे 27 में इसको राष्टी पार्क का दरजब जिये गया मतलब उनिसो शचाथ में इसको नेशनल पार्क मनाए गया इसके साथ स से वह भी हम लोग देख लेते एक तो मारी कून हो गए लास्ट पीली भीट के अमंगड को दो जो है दो जार 12 में गोसट किया गया और थक क्या बखा ओगी कालांतर में यानि कि हुष समय बाद किसनपूर, बनजी बिहार तदा करतनी अगार, देखे किसनपूर कहाँ पड़ता है किसनपूर पड़ता है या लखीमपूर कीरी में और करतनी अगार पड़ता है बहराईच में यह आपको याद रखना, आगे पढ़ेंगे फिलाल बहर से भी को दोनों इन दोनों को मिलाकत दुदवा टाइगर रिजर्ब का नाम रख दिया गया इस बाग बेरन का विस्तार लखीमपूर खीरी से लेके बहराईज तक है देखिए वैसे कि आप देख सकते लखीमपूर में किसनपूर है और करतनिय गाट में बहराईज है अगला देखिए पीली वीद में बन जी बिहार पीली वीद बन जी बिहार जो है प्रदेश का प्रदेश द्वारा नो जून दोजार चौदा मेरा भी बताया था पीली वीद वाला कप चुना गया था वालज़ यहीर प्रदेश का दिर दीर रिजा गया पर तमाण में परत्मान में यह स्कारे गल्सेकर खरेंड कर चौन. इस वी जो है चलिए अगे देखते हैं और दोड़ुदा का परता है लखिंपूर की इविए अगे राष्टिए जल जीव आप जानते गंगा डॉल्फिर उत्त प्रदेश के प्रियागराज से मिर्जापुर के बीच यह रहा प्रियागराज यहां पे हम इंदोरों के बीच में जो है हमारा एक गंगा डॉल्फिर पाए जाती है यहां की पाई जाने वली मचली को गंग वहां के स्थानी लोग जो भी है ये शेतर के रहने वाले इसको सूंस गोलते हैं उत्तर प्रदेश में कुल कितनी है 1275 इनको आप जो है ऐसा नहीं है कि हां भी या मसलियां पकड़ने गई तो इनको पकड़ लिया अगर यह जाल में फस भी जाती है ना तो इनको प्यार तरीके से आपको नदी में या पिर जहां से भी पकड़ा हो उसको छोड़ना पड़ता है क्योंकि यह राष्टी जलजीव है ओके दोस्तों चलिए अगला देखते हैं हाती तराई देखिए हाती जो है कौन जी चेतर में पाए जाता है तराई चेतर में सिवाले गरीपद ब बाग आरच्चे चेतर को केंद्रिय बन एवम परियावरण मंत्राले की वैबसाइट पर कारवेट बाग आरच्चे चेतर के बफर जोन में दर्फाए गया है यह इंपोर्टन क्या है कि जो हमारे केंद्रिय बन परियावरण मंत्राले की वैबसाइट है उस पे आपको है 2022 हमारा 2014 हमारा 1907 सीथा सार यह क्या वन्हें यह टाइगर रिजर्व है आगले कर देखी कि अगला क्या है दो सुल लखनों के निकट को रहा है कि लिए लुप्त प्रजातियूं के लिए ठी लखनू में इस्तित है यह सीधर सीधर पूझा जाए को कौन से जिले में इस्तित है तो यह लखनू में देखे मत्रा के ब्रंदाबन में राश्टी पच्छी और के सनचड है तो मयूर सनचड केंदर स्थापित किया गया यह आपने खैर करेंट डफेस में भी तो वह कहां के थे मत्रा की जो थे तो इतनी कुछ चीज थी तो दोस्तों इसका पीडियेप जो है आपको हमारे इसी वीडियो की डेस्केप्शन में आप बॉस्क को देखिएगा डेस्केप्शन में यानि की जो टाइटल लेकि आ रहा है उस पर बहां से बढ़िया तरीकी से क गारंटी से फ़र्षेगा यह मैं गारंटी से कहता हूं ठीक है थैंक यू फो मच आल दी बेस्ट